हलो नमस्का सत्रियकाल अस्सलावालेकुम कैसे हैं आप सभी जिहां यहां पर आज जो आपने टॉपिक देखा है वो देखकर आप यहां तक आएं सब्सक्राइब कर आप हर एक पर्टिकलर सेक्शन को बहुत डीटेल में डील करना चाते हैं और इसी पर्टिकलर चीज के चलते मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ जहां पर मेरा उद्देश यह है कि लीगल सेक्शन में आपको मास्टर बना दिया जाए ताकि अगर लीगल सेक्शन में कुछ भी सवाल आते हैं आखे कितने questions आएंगे किस level के questions आएंगे क्या paragraphs का जो length है उसको increase किया जाएगा जो questions है वो decrease तो हो रहे हैं बट वो कैसे adjust किया जाएगा यह सारी चीजें आप सभी के मन में चल रही हैं और हमारे मन में भी हैं तो इसलिए बहतर ही हो सकता है कि हम क्या गरें हम अपने basics से सारी चीजे discuss करेंगे कि how can we exactly complete the syllabus of our legal reasoning and at the same time score the maximum marks ताकि हमारा overall CLAD का score बढ़ जाए बट आगे बढ़ने से पहले आप से गुजारिश ही रहेगी कि अगर अभी तक आपने वीडियो पर like button जो है उसको click नहीं किया है then please do hit that like button and at the same time अगर इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe भी कर उसके बाद आप इस particular वीडियो के comment box में जाके अपना opinion जरूर छोड़ के आएगा अगर कुछ और ऐसे चीजे हैं जिन पर आप चाहते हैं कि एक detailed discussion का वीडियो बनाया जाए तो वो topics जो है वो भी आप वहाँ पे करिएगा ताकि हम आपके in views को अगले particular topic में cover जरूर कर सकें जी तो शुरुवात करते हैं सबसे पहले समझते हैं कि आखिर जब हम legal reasoning की बात करते हैं तो क्या कोई syllabus दिया हुआ है जी हां consortium of NLU's जो है उन्होंने खुद को आपको बता रखा है कि आखिर undergrad में legal reasoning section में हम क्या पूछने वाले हैं तो अभी as of now हमारे पास वही syllabus है जो पि पता है 400 words का जो है paragraph होने वाला है तो हम assume करके चलते हैं कि हाँ this is true याने हमको paragraph 500 words का मिलेगा अब जो situation आएगी उसमें यह इससे बढ़ेगा कम नहीं होगा this is we are pretty much sure right इसके लावा हमको subject matter पता होना चाहिए कि passage जो आएगा वो किन subject matter से आएगा ताकि अगर हम उनको tap कर लेते then definitely हम उन subject matters को अगर पहले से पढ़के जाएंगे तो हमें वहाँ पर असानी होगी तो passages जो है वो किस चीज से related होंगे तो कह रहे हैं may relate to factual situations और scenarios which may involve legal matters याने laws related matters होंगे इसमें public policy जो की question में चल रही है वो होगी यहाँ पर और moral philosophical inquiries जो है हमारे समाज की वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी कहने का तात पर आपको अगर legal reasoning करना है तो आपको contemporary legal issues जो है उनके बारे में एक depth में knowledge होना चाहिए बट सर इसकी next line तो कुछ और कह रही है इसकी next line कह रही है that you will not require any prior knowledge of law yes we agree that you do not require any prior knowledge of law but how are you going to make an edge over others this is a sheer competition यहां मार कार्ट चल रही है सर एक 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 rank के लिए आदे आदे नंबर पर rank जो है वो आगे पीछे हो जाते हैं यह तो आपको पता ही होगा तो इस थिती में अगर आपको edge चाहिए है तो क्या करना होगा आपको इसका next line जो है वो बहुत अच्छे से पढ़ना होगा next line क्या करी है you will benefit from a general awareness of contemporary legal and moral issues जितने भी हमारे contemporary legal and moral issues चल रही है उनके बारे में अगर आप knowledge लेकर चलते हो तो definitely आपको एक edge मिलने वाली है ठीक है यह कौन बोल रहा है यह directly syllabus जो है वो हमको बता रहा है ठीक है अगर जब हमने syllabus को देख लिया तो उससे हमें कुछ चीज पता चलती है और वो यह है कि अगर हम एक basic strategy बना कर चले basic strategy तो वो क्या हो सकती है basic strategy यह कहती है कि सबसे पहले आप basic laws को cover करें I always say that there are four pillars कौन कौन से सबसे पहले आता है इसमें the constitution of India yes constitution of India जो है यह सबसे important होता है क्योंकि जितनी भी चीज़ें आप legal development की पढ़ोगे legal issues की पढ़ोगे उनमें कहीं na कहीं conflict जो है constitution से ही दिखाया जाएगा and इसी लिए आपको एक in-depth understanding होनी चाहिए constitution of India की specially fundamental rights की ताकि आप उन चीज़ों को समझ सके इसके साथ constitution के बाद अब आपको contract जो है वो पढ़ना है contract के बाद आप जो है पढ़ेंगे law of thoughts and फिर उसके बाद आप पढ़ेंगे IPC जब आप इन चार स्तंबो का four pillars जो है उसको बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं then definitely आप यह कह सकते हो कि आपकी तयारी जो है वो substantial level पर पहुंचना शुरू हो गई है अभी पहुंची नहीं है क्योंकि पहुंचने के लिए अब आपको एक और चीज़ करनी पड़ेगी and that is you will have to develop a reading habit. reading of what? reading of storybooks? reading of magazines? reading of editorials? reading of editorials? ये editorials कहां मिलेंगे? ये editorials आपको news articles में मिलेंगे news articles में मिलेंगे और ये news articles आपको कहां मिलने वाले हैं? ये आपको मिलेंगे newspapers में कहने का मतलब that ultimately हमको newspaper पढणना है, क्यों? क्योंकि newspaper में news articles आएंगे और इन articles के basis पे next day आपको एडिटोरियल देखने को मिलेंगे ठीक है थर्ड चीज़ आपको सारे के सारे legal developments पूरे साल में वो सारे legal developments जो हुए हैं कुछ amendments हुए हैं, कुछ changes आए हैं उन सभी को tap करना होगा and along with that जितने भी landmark judgments आ रहे हैं उसमें जो laws question में रहे हैं उनको या principles question में रहे हैं उनको आपको एक बार अच्छीज़ टैप करना होगा इसके अलावा acts और bills जितने भी news में if in case there is an act there is a bill which has been introduced in the parliament तो आपको पता होना चाहिए कि उस bill में क्या चीज़े हैं किसी से related है क्यों है क्या है everything you should be knowing similarly public policy issues in news जी हाँ public policy से जुड़े हुए subject matters आपको बनने चाहिए जितने भी होते for example transgenders से related provisions की बात की जारी है कि उनके लिए या rather lgbt lgbtiq plus community जो है इनके rights की बात की जा रहे ही है या अभी जो आपने सुना होगा same sex marriage जो है इस से related issue बहुत जादा news में रहा है last year surrogacy जो है it was into news तो इस प्रकार के public policy matters जो है उनको भी आपको tap करना होगा अब एक बारी आगे बढ़के मैं आपको दिखाता हूँ कि किस प्रकार के सवाल जो है identification act of the year 2022 कहने का मतलब they are talking about an act which was earlier a bill but later on it became an act फिर इस से जुड़े हुए कुछ rules आये थे बाद में तो ये पूरा का पूरा सिनारियो पूरे साल जो चल रहा था जिस पर debates भी हो रही थी this became important और चुकी this became important इसके अंदर आप जब गौर से देखोगे तो अलग-अलग provisions बताये गए for example head constable or above can only collect the data या फिर अगर magistrate कंपल सरे ली कह दे तो data has to be provided इस प्रकार की चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिली है आप बहुत चीज़े देख सकते हैं लास्ट येर मैंने बच्चों को YouTube पर यह चीज़ साफ साफ पढ़ाई थी and this is a video जो कि केवल और केवल एक दिन पहले का है अगर जिस बच्चे ने मेरे साथ जुड़के पिछले 5-6 मैंने पढ़ लिया उसकी तो चांदी चांदी होगी थी लेकिन इसके बावजूद अगर आपने एक हफते पहले भी मेरे YouTube के sessions देखे होंगे आप देख सकते हो Criminal Procedure Identification Act और इसके अंतरगत सारे के सारे provisions क्या थे वो सब कुछ मैंने यहां in detail जो है वो discuss किया था Moving ahead आप देख सकते हो The next question which was there was Surrogacy Act Surrogacy is related यह question था Surrogacy Regulation Act of the year 2022 Again this was very much into question Because question यह था कि क्या आभी भी हम सिफ Eltroustic Surrogacy को ही promote करेंगे क्या हम commercial surrogacy को नहीं कर सकते अगर शायद हम commercial surrogacy को Promote करते तो जो behind Behind the real market जो आपकी surrogacy चल रही है चुप चुप के वो शायद नहीं होती जिसकी वज़े से जो Surrogate mothers है उनको अच्छी health, अच्छा insurance अच्छी medication ये सारी चीज़ें Provide हो सकती थी but since This was something which was in news for the Whole year आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको इससे जुड़ा सवाल जो है वो देखने को मिला चीके उसके आगे आप देखिए This is the Surrogacy Act The Act prohibits commercial surrogacy यहाँ पर they are talking about the eligibility 25 years, 35 years क्या है Surrogate mother का आप जब यहाँ देखेंगे यह देख सकते हैं 25 years, 35 years यह सब कुछ यहाँ पर mentioned है कहने का ताथ पर कि मैंने एक दिन पहले ही आपको यह सारी चीज़ें पढ़ाई थी इसलिए मैं कहता हूँ कि जो मैं आपको बता रहा हूँ प्लीज सिर्फ उतना पढ़ते जाए that is more than enough for your examination Moving ahead Consumer Protection Act Consumer Protection Act was in news because जो हमारा पुराना Consumer Protection Act था उसको replace करके 2019 में एक नया Consumer Protection Act लेकर आया गया इस Consumer Protection Act के आने के बाद जो e-commerce industries है वो थोड़ी सी हिल गई थी क्योंकि यहां पर इस Act के अंतरगत regulations लाए गए थे even for the e-commerce industries अब चुकी e-commerce industries की बात हो रही थी and हमने replace किया था 1986 का Act आप देख सकते हो this is a thing which was very much taught by me in the YouTube sessions उसके बाद आप आगया होगे Twitter के बारे में यहां पर सवाल उठ रहा है याने कि they are talking about IT Act आप आगया होगे देख सकते हैं यहां पर मैंने यह IT Act से जड़ा पूरा का पूरा प्राबधान बच्चों को पढ़ाया था Section 66 A specifically पढ़ाया था और उसके अलावा भी बहुत सारे sections IT Act के यहां पर पढ़ाये गए थे Moving ahead यहां पर सवाल पूछा गया है about article number 19 of the Constitution of India उसके provisions की बात कर रहा है खास तोर पर यह बात कर रहा है restrictions की restrictions की reasonable restrictions जो हैं वो कौन कौन से लग सकते हैं for example यहां पर दिया है sovereignty and the security of the state integrity of the nation friendly relations with foreign states, public order article number 19 यहां पर आपके लिए मेरे दोरा already YouTube पर पढ़ाया गया था इसके बाद आप आगे आएंगे electoral bond scheme this was something जो की जिस platform पर मैं पहले जुड़ा हुआ था उस platform पर मैंने साफ साफ detail में paid classes में पढ़ा रखा था सारी की सारी चीज़ें electoral bond scheme से related similarly यहां पर आप देख सकते हो FIR से related चीज़ है and specifically section number 498A की बात की जा रही है अगर आप लोगों में से कुछ बच्चों ने मेरा कल का legal current affairs का session जो है वो अगर attend किया होगा जो daily यहां पर लगता है तो भी आप यह realize कर लोगे कि 498 जो है वो in detail मेरे द्वारा discuss किया गया है in detail ठीक है फिर यहां पर NALSA जो है this was very much asked in the examination and NALSA से जुड़ी हुई जो चीज़े हैं वो आपको legitimacy मिलती है from article number 39A जो की amend करके बाद में add करी गई है and जब हम पढ़ते हैं constitution के बारे में खास करके DPSP के बारे में वहां पर मैंने आपको यह सारी चीज़ें detail में last year पढ़ा रखी थी अब इन सभी चीज़ों से क्या समझ में आता है is it, is it possible to tap the paragraphs answer is yes, it is however, we cannot say कि completely हम इसको कर सकते हैं but yes to an extent अगर 8 paragraphs last year आए हैं तो I can say out of 8 all the 8 words being taught by me तो वैसे ही अगर आप चाहते हो कि इस साल भी आप इस तरह से पूरे के पूरे paragraphs जो हैं वो पहले से ही समझ के जाएं और अपने legal reasoning को अपना strong area बनाएं तो I have a solution for you, at an academy since everybody was asking me for this, पूरा का पूरा legal reasoning और legal current affairs का course जो है वो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, one stop solution for all your legal current affairs and legal reasoning needs कहने का मतलब, constitution contract, thoughts, IPC and along with that, जितने भी legal current developments हो रहे हैं, वो सारे के सारे इस head के अंतरगत आपको पढ़ाई जाएंगे, and guess what अभी देर नहीं हो ये, you have an opportunity कि आप इसके लिए register कर सकते हैं because ये batch शुरू हो रहा है 29th of June से जी हाँ, कल से ये batch जो है, वो आपका चालू हो जाएगा, करना क्या है आपको सिर्फ जाके register करना है Unacademy के store पे जाएए या फिर ये QR code जो दिया गया है इसको scan कर लो, जैसे ही आप scan करोगी, ये directly आपको इस batch के details के साथ open कर देगा बट सवाल ही उठता है, सर इसका price क्यों होगा, सर honestly बदा रहा हूँ, ये priceless है, if I were you, if I would have been at your place, और मुझे पता होता कि मेरा एक particular section किसी के द्वारा completely cover किया जा रहा है मुझे कुछ भी करने के आवशक्ता नहीं है this would have been priceless for me ताकि फिर में बाकी चीज़ों पर focus कर पाता तो लेकिन Unacademy ने इसका price जो है वो रखा हुआ है 899, however Unacademy is kind enough to give you a discount of 1000 रुपीस, तो ये आपको 7999 में अभी मिल रहा है, but since you are associated with being Aditrae Army, that is Bar Army, तो आप ये code जो है वो लगाएगा BAR5, जैसे ही आप ये code लगाओगे, coupon code आपको देखने को मिलेगा 2000 रुपीस का और discount additional discount of how much 2000 रुपीस, तो in totality in totality क्या होगा, आपके लिए ये बहुत ज़्यादा beneficial होगा, और ये price आपका हो जाएगा, 5999 रुपीस only, so in this price, you are getting everything which is required to cover your legal reasoning and legal current office part, ठीक है, and इसके बाद आपको कुछ भी करने के आवशकता नहीं होगी, पूरा का पूरा syllabus यहाँ cover कराया जाएगा, interactive life classes होंगी, in class doubt solving होगी, आपके जो भी doubts हैं, उसको यहाँ पर life solve किया जाएगा, चीक है, I hope you are clear with this, इसके अलावा, आपको एक बाद और बता देते हैं, कुछ बच्चे हैं, जन्होंने अभी तक mock test जो है, वो लगाना शुरू नहीं किया है, sir, this is the right time, जब आपको अब हर week, जो है, कम से कम एक mock जो है, लगाना अनिवार है, तो mocks के लिए, unacademy आपके लिए 35 mocks का एक bundle लेकर आया है, और ये जो bundle है, ये full length आपको 30 test मिलेंगे for clat, and 5 test आपको देखने को मिलेंगे for elite, ठीक है, तो दोनों ही चीज़ें यहां पे cover हो जाएंगी, and इसका price जो है, वो 4,200 रुपीज रखा गया है, however, again, since you are belonging to bar army, आपने कुछ नहीं करना है, bar 5 code लगाना है, जैसे ही आप bar 5 code लगाओगे, you will get to see a maximum discount, maximum discount, जो भी इस portal पे available होगा, छीक है, I hope your doubts are cleared, अब आपको करना क्या है, इस चीज़ को आपको realize करना है, जो मैंने आपको बता रखी है, and at the same time, you need to get connected with me, यह QR code यहाँ पे आपको दिख रहा है, इसको आप scan कर सकते हैं, जैसे ही आप इसको scan करेंगे, आप एक telegram channel है, मेरा, which is being aditriai underscore klat, जहां पर आप आप आके जोड सकते हैं, आप अगर चाहे हैं, तो directly search कर सकते हो being aditriai in continuation जैसे ही आप search करोगे आपको directly यह ले कर आएगा इस telegram group पे, being aditriai is my social handle, जहां आप instagram या telegram या youtube कहीं पे भी मुझको follow कर सकते हैं, and definitely you will get to see all the updates related to the classes and everything over here, okay, with this, I would like to sign off, thank you so very much for your valuable time, the only thing which I can say over here is कि अगर आप महनत करोगे सही दशा में, सही दिशा में, I am pretty much sure कि आपका जो aim है वो यहां पर आप जरूर पूरा कर पाएंगे, it is just that, आपको यह नहीं सोचना है बाकी क्या कर रहे हैं, आपको यह सोचना है कि exam में क्या हैगा, और आप किस level पे खड़े हुए हो, अगर आप इतना कर लेते हो, that is self-analysis, अगर आप कर लेते हो, then you will be in the best of the best position, and definitely, यहां यह आपका launchpad होगा, इसके बाद आपको पीछे पलट कर देखने की आवशक्ता नहीं पड़ेगी, with this I am signing off, my name is Aditya Rai, thank you so very much for your valuable time, keep studying, keep grilling, जय हिंद, जय भारत